दोस्तों, बिहार में जमीन सर्वे की जो प्रक्रिया है दोबारा से शुरू कर दिया गया है। इसको लेकर बिहार सरकार ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है जिसमें जो भी ज़मीन मालिक है उनको कुछ पॉइंट को ध्यान रखना है। जब भी आप ज़मीन का सर्वे करवाते हैं तो पूरा निर्देश आ चुका है किस प्रकार आप सर्वे करवा सकते हैं। इस video को आप ज़रूर देखिए, क्योंकि अगर आपने अभी तक अपने ज़मीन का सर्वे नहीं करवाया है तो ये video आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकता है। कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, वो सारा फॉर्म कैसे डाउनलोड करना, उसके बारे में भी मैं जानकारी आपको देने वाला हूँ। Video अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए और इस video को शेयर अवश्य कर दीजिए अपने उन दोस्तों के साथ, उन परिवारों के साथ जिनका ज़मीन का सर्वे अभी तक नहीं हुआ है, वो पूरी प्रोसेस समझ पाए। और ऐसे अपडेट के लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे भी जो भी अपडेट होगा मैं देने का काम करूंगा। हमारे साथ Whatsapp Channel, टेलीग्राम से अवश्य जुड़िए, वहां पर मैं बहुत सारे अपडेट देने का काम करता हूं। जो सरकार के द्वारा चलाई जाने वाली योजना होते हैं, अपडेट होते हैं, वो सभी अपडेट वहां पर भी आपको मिल जाएंगे। फिलहाल स्क्रीन पर चलते हैं, नोटिफिकेशन के जरिए आपको पूरी अपडेट जमीन सर्वे को लेकर मैं आपको बताता हूं।
दोस्तों अभी आप देख पा रहे होंगे ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है भू अभिलेख एवं परिमाप निर्देशालय के द्वारा, जो कि राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग है, वो उनके द्वारा ये नोटिफिकेशन दिए गए हैं। बिहार विशेष सर्वेक्षण एवं बंदोबस्त जन जागरूकता श्रृंखला टू, मतलब कि जो सर्वे प्रक्रिया दूसरी बार इसका शुरू किया गया, इसको लेकर कुछ यहाँ पर जो है जानकारी दिए गए, निर्देश दिए गए। जो रैयत है उनकी क्या दायित्व होगी, मतलब जो जमीन के मालिक है उनकी क्या दायित्व है, वो समझना बिल्कुल जरूरी है। जिसमें बताया गया कि भूमि सर्वेक्षण में रैयतों का जो कर्तव्य है ये निम्न प्रकार है। सबसे पहला चीज है कि किस्तवार एवं खाना पूरी के समय रैयत को यथासंभव जमीन पर उपस्थित रहनी चाहिए। मतलब जब भी सर्वे होती है तो उस समय आपको अपने जमीन पर उपस्थित रहकर ही सर्वे की प्रक्रिया पूरी करवानी चाहिए। उसके बाद बताया गया कि अपनी जमीन की मेड को ठीक ठाक बना दे और उसे सीमांकित कर ले। मतलब क्या है कि ज़मीन आप देखते होंगे, ज़मीन के चारों साइड आरी होता है, आप ग्रामीण क्षेत्र में उसे आरी बोलते हैं, उसको बताया जा रहा है कि आप अच्छे तरीके से उसको बना ले, साथ में ज़मीन को सीमांकित कर ले कि कहाँ तक आपकी ज़मीन है, एक किला खुटा होता है, ये सब आप जरूर करें ताकि जब भी सर्वे की प्रक्रिया शुरू होती है तो उस समय जो भी आते हैं सर्वे करने उनको ये सब आसानी होती है, पता चलता है कि कहाँ तक आपकी भूमि है। इसके अलावा बताया गया है कि ज़मीन का विवरण चौहद्दी के साथ प्रपत्र टू में जो खेसरावार भरकर सिविल में जमा कर दे। ये प्रपत्र टू एक फॉर्म आता है जिसमें आपको पूरी ज़मीन की डिटेल भरनी होती है। मैं अभी आगे बताऊंगा ये फॉर्म कहां से डाउनलोड करना, कैसे आप भर सकते हो वो बताऊंगा। इसके अलावा स्व घोषणा पत्र जो कि प्रपत्र टू आता है घोषणा पत्र का, वो भी आपको जो है इस फॉर्म के साथ संलग्न करना होगा। ये सभी फॉर्म डाउनलोड करने की प्रक्रिया मैं आगे आपको बता दूंगा। इसके अलावा बताया गया है कि जमाबंदी संख्या की विवरण आ, अगर आपके पास है तो ये नहीं है तो मलगुजारी रसीद यानी ज़मीन का जो भी करेंट रसीद है ये आप यहाँ पर लगा सकते हैं यदि उपस्थित हो तो। इसके अलावा खतियानी का जो नकल है अगर उपस्थित हो तो ये भी लगाइए। मृतक जमाबंदी रैयत की मृत्यु की स्थिति में उनकी जो जन्म प्रमाण पत्र की छाप प्रति है वो लगाना है। जैसे बहुत सारे भूमि क्या है कि बहुत सारे के व्यक्ति का पिता का नाम से है, बहुत सारे का दादा के नाम से है, अब इनकी मृत्यु हो चुकी है तो वैसे स्थिति में आपको उनका मृत्यु प्रमाण पत्र भी देना जरूरी है। इसके अलावा बताया गया कि आवेदक या हित अर्जन करने वाले का मृतक का वारिस होने का जो प्रमाण पत्र है वो देने होंगे। तो इसके लिए बेस्ट होता है कि एक वंशावली बनवाइए। वंशावली में पता चलता है कि इस भूमि का जो है हकदार अब कौन कौन से है। जैसे हो सकता है ये ज़मीन आपके दादा परदादा के नाम से हो, फिर आपके दादा के चार पुत्र होंगे तो उनका भी इसमें वंशावली में डिटेल होगी। फिर मान लीजिए आप उनके पुत्र है, आप अपने पिता का पुत्र है तो उनकी भी डिटेल होगी। तो ये सब वंशावली बनवा लेंगे तो ये ज़मीन की पूरी पता चल जाती है कि किसको कितना ज़मीन यहाँ पर मिला है। इसके अलावा बताया गया है कि सक्षम न्यायालय का आदेश हो तो उसकी जो सचिव प्रति है वो देना होता है। ये क्या होता है कि बहुत सारे भूमि पर केस मुकदमा हो जाता है तो वैसे स्थिति में ये कोर्ट कचहरी का मैटर हो जाता है। फिर कोर्ट इस चीज़ों को लेकर ज़मीन जिनका होता है उनको देता है, इसको लेकर एक आपको यही जो है सचिव प्रति जो है मिलता है कोर्ट से, तो ये आपको लगाना होगा अगर इस प्रकार की मैटर है तो। इसके अलावा बताया गया है कि रैयत अपने वंशावली पत्र थ्री में भरकर संलग्न कागजात के साथ सिविल में जमा करेंगे। मतलब इसके साथ जो वंशावली है, वंशावली के साथ प्रपत्र थ्री फॉर्म आता है, इनको भरकर सिविल अभी लगाया जा रहा है। आप पता करिए आपके ब्लॉक में चलाया जा रहा है, वहाँ पर जाकर आप जमा करेंगे। इसके अलावा प्रपत्र नौ एवं एल एम पी मिलने के बाद ठीक से जो भी जांच प्रक्रिया वो कर ले। अगर गलत रहने पर प्रपत्र सात आता है जो आपत्ति के लिए, उसको भरकर आपको जो है सिविल में जमा करना है ताकि आपकी डिटेल सुधार हो पाए। इसके अलावा प्रारूप अधिकारी अभिलेख मानचित्र की जांच भी आपको करनी है, इसमें भी कोई गलती है तो इसके लिए भी एक प्रपत्र आता है जिसको भरकर आप जमा करेंगे। तो ये सब कुछ गाइडलाइन इन्होंने बताया है कि जब भी ज़मीन के सर्वे आप करवाते हैं तो इन पॉइंट को अगर आप ध्यान रखते हैं तो आपकी ज़मीन के सर्वे में कोई परेशानी नहीं होगी। अब जो भी प्रपत्र मैंने बताया, जो भी फॉर्म बताया, उसे डाउनलोड करने के लिए गूगल ओपन करें, लिखे Online Update STM या वेबसाइट मिलेगा, इससे आपको ओपन करना है और यहाँ पर सर्च बॉक्स जो मिलता है इसमें बस आपको लिखना है भूमि सर्वे। जैसे ही आप भूमि सर्वे लिखकर सर्च करते हैं आपके सामने एक आर्टिकल आएगा जो कि bihar bhumi survey न्यू अपडेट, जिस पर क्लिक करेंगे पूरी जानकारी भी आपको मिल जाएगी। और यहाँ पर जो भी मैंने आपको बताया कि आपका क्या दायित्व तो होगी वो भी देख पाएंगे, नोटिफिकेशन भी मिल जाएंगे। और यहाँ पर जितने भी फॉर्म लगते हैं सर्वे के समय, जैसे प्रपत्र वन हो गया, प्रपत्र टू, थ्री, फोर, जो भी है सारा प्रपत्र आपको यहाँ पर दिए गए हैं। आपको जो भी आवश्यकता है, जो भी वहाँ पर मांगे जाते हैं, बस उसको क्या करना है, यहाँ से डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करेंगे जैसे किसी का वंशावली के लिए चाहिए तो ये वंशावली के लिए ये फॉर्म है, तो इसको डाउनलोड कर कर भर कर जो है आप जमा कर सकते हैं।
साथियों, अभी आपने देखा, मैंने आपको पूरी जानकारी जमीन सर्वे को लेकर आपको बताया। फिर भी कोई डाउट कन्फ्यूजन है आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।